ये तो थी प्रथम वार्ड की तस्वीरें। अब आपको लेके चलते हैं द्वितीय वार्ड में, जहां हमारे संवाददाता ने चिनहट द्वितीय वार्ड के विकास कार्यों का जायजा लिया। ये रिपोर्ट देखिए।
उत्तर प्रदेश निकाय चुनाव का पहले फेज का नामांकन संपन्न हो चुका है और आने वाले चार तारीख को जो तमाम प्रत्याशी हैं उनका भविष्य मत पेटिका में कैद हो जाएगा और इसी को लेकर हम प्राइम टीवी टीम लगातार क्षेत्रों में जा रहे हैं, समस्याओं को जान रहे हैं, आम जनमानस से बात कर रहे हैं कि उनके जो तत्कालीन पार्षद हैं वो अपने वादों पर कितना खरा उतर पाए हैं, साथ ही जो तमाम क्षेत्र की समस्या थी कितना उसको दुरुस्त कर पाए हैं। इस वक्त हम राजधानी लखनऊ के चिनहट द्वितीय वार्ड में हैं, जहां तस्वीरें आपके ठीक सामने है। यहां हमारे साथ तमाम यहां के बसिंदे हैं जो यहां रहते हैं, इनसे भी हम बात करेंगे और इनसे भी जानेंगे कि आखिर जो पाँच सालों का कार्यकाल रहा है पार्षद का और नगर निगम यहां कितना काम की है, इसको हम जानने के लिए अब चिनहट द्वितीय वार्ड के जो तमाम बसिंदे हैं आप तस्वीरों में देख रहे होंगे, उनसे हम बात करेंगे। चाचा, आप अपना नाम बताइए।
श्री नीलकंठ।
अगर बात की जाए तो निकाय चुनाव के ऐलान के बाद अब नामांकन हो गया, आने वाले चार तारीख को आप अपना मत का अधिकार करेंगे। अगर बात की जाए तो किन मुद्दों पर आप इस बार वोट देंगे?
अब हम तो इनको तो वोट इनकी जगह पे या कोई दूसरा व्यक्ति खड़ा हो तो उसको दे देंगे इसी निशान पे, इसी पद को, लेकिन इनको नहीं देंगे वोट। देंगे तो हम भले सपा को दे दें या कांग्रेस को, किसी को दे दें, लेकिन इनको नहीं देंगे वोट।
तत्कालीन पार्षद से आप काफ़ी उनसे आक्रोशित नजर आते हैं, क्या वजह है?
जब कुछ हमारे यहाँ भाई कारण ये है कि हमारे गांव कोई काम ही नहीं किया। कोई अगर हम बनवाने जाए मृत्यु प्रमाण पत्र या सर्टिफिकेट या नगर निगम से कोई कार्ड के लिए आए, आए प्रमाण पत्र या कुछ बनवाने जाए, कहाँ से आए हैं, क्या करते हैं, गांव में रहते हैं भैया, ऐसे है ऐसे ऐसे तो बोलते हैं कि अरे उनको जानते नहीं, वहाँ से वोट ठीक है पर्ची डाल दीजिए और उसके बाद परसों आना तो ले जाना। तो इस तरह समस्याएं होती रहेंगी। इधर दिनेश शर्मा वो रहे यादव, उनके यहाँ जाओ, हाँ भैया अभी दो मिनट बैठो भाई हो रहा, तो वो ठीक थे। इनका तो यही है कि आज वहाँ मीटिंग हो रही है, आज वहाँ मर गया है, आज बीमार हैं, यही काम दिखाओ, मिलते नहीं हाली हाली।
जी, आप अपना नाम बताएं और ये हमें ये बताएं कि इस बार जब आप वोट देने जाएंगे तो एज ए युवा किन मुद्दों को आप देखते हुए वोट देंगे, और अगर बात की जाए तो आपके क्षेत्र में प्रमुख समस्याएं क्या हैं?
यहाँ पे कोई विकास हुआ नहीं है और भाई कोई कार्य के लिए जाओ तो साफ साफ मना करते हैं कि आपके गांव से हमें वोट मिलने नहीं है, आपका कोई कार्य नहीं होगा, सीधे वो यही बोलते हैं। और इसीलिए मैं वोट इनको नहीं दूंगा, जो मेरा दूसरा कोई प्रत्याशी होगा मैं वोट उन्हीं को दूंगा।
पाँच साल में आपके चिनहट द्वितीय वार्ड की कितनी तस्वीर बदली है?
कुछ नहीं बदला हुआ, खाली कॉलोनी में वो काम करा रहे हैं, मैं गांव में कोई कार्य नहीं उनका हुआ है।
जी, यहाँ तमाम महिलाएं भी हैं, हम इनसे भी बात करेंगे, इनसे जानेंगे।
जी।
आप घर चलाती हैं, यहाँ अगर बात की जाए तो सरकार की तरफ से स्वच्छ भारत अभियान लाया गया है, जिसमें स्वच्छता को लेकर तमाम कार्य किए जा रहे हैं, मगर यहाँ कैसा दृश्य है?
कुछ नहीं हुआ भैया, कुछ नहीं। पहला तो ये है कि यहाँ पर जब तक जब वोट का बिरिया आता है तो वो कहते हैं कि ये करेंगे वो करेंगे, लेकिन हर महिलाएं गोमती नगर के आगे बढ़ रही है, लेकिन गोमती नगर की महिलाएं पीछे बढ़ रही। खुद की गोमती नगर की महिलाएं नाली उलझ रही हैं, छोटे छोटे बच्चे कीटाणु में पड़ रहे हैं। हाँ, बाहर वाले लोग तो कहते हैं बहुत अच्छा है भारत, लेकिन गोमती नगर वैसे सड़े में है। हाँ, यहाँ कुछ नहीं हुआ।
मगर बात की जाए तो आजकल कूड़ों की गाड़ियां चल रही हैं, उसमें गाने चल रहे हैं कि कूड़ा वाला आया घर से कूड़ा निकाल।
कूड़े घर से कूड़ा निकालने, वो कहता है कूड़ा वाली गाड़ी कि यहाँ के लिए मेरे पास डीजल नहीं है, डीजल खत्म हो गया है, मैं गीला कूड़ा नहीं ले जाऊंगा, मैं सूखा कूड़ा नहीं ले जाऊंगा, यहाँ गांव से मैं नहीं ले जाऊंगा कूड़ा। तो बताइए हम लोग भैया कहाँ कूड़ा फेंके? हाँ? और अपने आते जब सुपर आते हैं तो कहते हैं सब कहीं तो झाड़ू लगता है, लेकिन वास्तवगंज तीन में नहीं लगता है झाड़ू। कभी भी यहाँ कोई मुद्दा नहीं उठा है, ना कोई महिलाओं के लिए कोई स्कीम आई है, ना कुछ आया, ना झाड़ू वाला आता है। कूड़े वाली गाड़ी बाहर बाहर से निकल जाती है। जब भी कहते हैं हम लोग रोक के तो कहते हैं मेरे पास डीजल ही नहीं है।
जी
और यहाँ का पार्षद जो है तो सुनता ही नहीं है कुछ। और जब जीतने वोट की बिरिया आएगी तो कहेगा ये करेंगे वो करेंगे, और जब वोट निकल जाएगी तो कहेगा हम यहाँ से वोट ही नहीं पाए, वोट ही नहीं पाए।
जी आंटी, आपका क्या कहना है?
यही।
अगर बात की जाए तो स्वच्छता को लेकर आपके पड़ोसी शिकायत कर रही हैं, इनका कहना है कि यहाँ कूड़े की गाड़ियाँ समय पे नहीं आ रही हैं।
हाँ तो नहीं आती है कूड़ा की गाड़ी, कभी नहीं आती है। और जब कूड़ा वो होते है भरे रहो और धरे चार चार हफ्तन रखा रहती है और कोई कूड़ा वाला नहीं आता है। और जब कहा ले जाओ तो कहे कि अरे हम नहीं ले जाएंगे, तो का करी कोई? घर में रखी भैया गंदगी सब कचड़ा सब कुछ घर में रखे रहो, पंद्रह पंद्रह दिन हो जाते हैं नहीं आवत है, पैसा भी दो।
इसकी शिकायत जो यहाँ के सुपरवाइजर होंगे तो और जनप्रतिनिधि हैं, पार्षद हैं, क्या आप लोग उनसे कभी इस बात का, अपनी बात को रखें?
सबको बिल्कुल रखी गई, कहेगा सबसे कहा जाए, मगर नहीं कोई सुनवाई करता, कोई नहीं सुनवाई करती। इतने दिन हो गई यहाँ क्या।
हम कुछ और लोग इस बात करेंगे, खासकर हम महिलाओं से बात करेंगे क्योंकि ये घर चलाती हैं और ये चीज़ों को बहुत करीब से देखती हैं। आपका क्या नाम है? आपका क्या नाम है? अच्छा, आप बात नहीं करना चाहती हैं, सब मारी हैं। आपका क्या नाम है?
अरे हम नहीं।
ठीक है, हम यहाँ तमाम युवा हैं, मैं अपने सहयोगी से कहूँगा कि एक बार दिखाएं, ये कहीं ना कहीं भारत के भविष्य हैं और ये चीज़ों को बहुत संजीदगी से देखते हैं। आप अपना नाम बताएं।
मेरा नाम अनिल राजपूत है।
भाजपा से हैं, ऑरेंज शर्ट पहने हैं।
नहीं नहीं, मैं समाजवादी पार्टी का सक्रिय सदस्य हूँ। पाँच साल जनता बेहाल, जो यहाँ पे चल रहा है, पहली चीज़ तो सबसे बड़ी जो गलती की है भाजपा ने, यहाँ पे दोबारा रिपीट जो शैलेंद्र वर्मा को टिकट दे दी है, ठीक है। यहाँ पे जो सम्मान सीट थी बैकवर्ड को टिकट दे दिया, जो और भी प्रत्याशी से उन्होंने काफ़ी विरोध किया कि इनको टिकट ना दिया जाए, उसके बावजूद भी इन्होंने इनको टिकट दे दिया। तो इस हिसाब से देखा जाए तो यहाँ पे जो ग्रामीण क्षेत्र में जो वोट है वो सिर्फ समाजवादी या जो निर्दलीय प्रत्याशी बबलू भाई खड़े हैं उन लोगों की ही वोट बैंक है। और समाजवादी की भी जो है विचारधारा के हिसाब से देखा जाए काफ़ी मतलब इस बार वोट बैंक बढ़ रही, क्योंकि इस इस जो प्रत्याशी को दिया गया है उसका काफ़ी इस क्षेत्र में विरोध है, क्योंकि किसी प्रकार का कोई काम ही नहीं किया। सीवर हो, वाटर लाइन हमारे गांव में पाँच साल पड़े हो गया है, लेकिन किसी प्रकार की ना अभी चालू हुई है। और नालियाँ देख ली नालियाँ देख लीजिए सब बजबजा रही हैं एकदम।
जी, हम कुछ और लोगों से बात करेंगे। अगर बात की जाए तो चार तारीख को आप अपने मताधिकार का प्रयोग करेंगे, किन मुद्दों पे करेंगे? क्या पार्टी विशेष को देखकर करेंगे या आप प्रतिनिधि को देखकर करेंगे?
जी, मैं तो पार्टी और प्रतिनिधि दोनों को देख के करूंगा। बशर्ते बात यह है कि जो हमारे यहाँ पे प्रत्याशी हैं इस टाइम, जिनको भाजपा ने टिकट दिया है, शैलेंद्र शैलेंद्र जिनका नाम है, वो पिछले पाँच सालों में हमारे जो कठौता और पूर्वा जो गांव है, यहाँ पे मतलब कोई भी विकास विकास के नाम पे कोई कार्य नहीं हुआ है। मेन चीज़ जो गांव का जो निकास है, ये यहाँ पे ना, नाले नाले यहाँ पे बह रहे हैं, ठीक है, और अंदर जो गांव में भी नाले आपने देखा भी उधर जाके, वहाँ भी पूरा एकदम जाम, कोई भी देखने आता ही नहीं है। मतलब कि क्या इतने पाँच सालों में एक भी बार नहीं वो आए हैं कि यहाँ यहाँ के लोग मतलब कैसे हैं, क्या क्या व्यवस्था है, क्या विकास है, कोई नहीं यहाँ देखने तक नहीं आया है।
पार्षद से क्या आप लोग तत्कालीन तत्कालीन पार्षद हैं, वो सत्ताधारी पार्टी के हैं, तमाम उनके हाथों में इस समय पावर है, क्या उनसे आप अपनी समस्याओं को अभी तक रखा है, रखा गया है क्या पत्र के माध्यम से या मौखिक?
जो हमारे यहाँ के जो बुजुर्ग हैं और भी औरतें हैं, जो महिलाएं हैं, जो जाती हैं वहाँ पे, तो उस उनका कोई भी निवारण नहीं होता, उनकी समस्या का कोई निवारण नहीं किया जाता है, किसी न किसी बहाने से उसको टाल दिया जाता है, या तो वो हैं नहीं, या तो किसी मीटिंग में है, यही होता है। कोई कोई समस्या का कोई निवारण ही नहीं है पिछले पाँच सालों में।
जी, मैं एक बार अपने सहयोगी से कहूंगा कि यहाँ की नालियों को दिखाएं कि साफ तौर से किसी ग्रामीण क्षेत्र से कम ये नज़र नहीं आता है। किसी अगर देखें तो उत्तर प्रदेश के पचहत्तरों जिलों में अगर हटाएं, देख लगा कर देखें तो ये राजधानी लखनऊ की तस्वीर है। ठीक सामने अगर देखें तो डंपिंग स्टेशन के तौर पर ये खाली प्लॉट उपयोग हो रहा है। आवारा पशु अपना इसको ठिकाना बनाए हुए हैं। ठीक सामने आप देख रहे हैं तस्वीरों में कि पानियों की निकासी न होने से सड़कों पर भी जल जमाव देखने को मिल रहा है। और यहाँ के तमाम जो बसिंदे हैं उनका कहना है कि ये लंबे अरसे से ये क्षेत्र कहीं ना कहीं कूड़े का एक अंबार यहाँ लगा हुआ है। अब देखने वाली बात ये होगी कि क्या जब आगा चार तारीख को जब मतदान होता है तो यहाँ के जो तमाम वोटर हैं वो किन मुद्दों पर वोट देते हैं। हम कुछ और यहाँ युवा हैं उनसे बात करेंगे, इनसे जानेंगे कि इनका वोट किस मुद्दे को लेकर जाएगा। आप अपना नाम बताएं।
दिलीप कुमार।
दिलीप, क्या करते हो?
हम डीजे बजाते हैं।
डीजे बजाते हो शादियों में और तमाम जगहों पर। अगर बात की जाए तो इस क्षेत्र में रहते हो तुम, क्या क्या समस्याएं हैं?
समस्या यही नालियों की है। ये नाली
कूड़े की गाड़ी समय पे आती है?
नहीं, समय पर नहीं आती है। कभी कभी आती है, कभी कभी नहीं भी आती है।
नहीं आती है,
ये हालत बगल वाले गाँव में भी, हर जगह गाँव में भी यही है।
यही है।
समय से नहीं आती है, कभी कभी आती ही नहीं।
अगर बात की जाए तो 10 अंक देना हो अपने तत्कालीन पार्षद को तो कितना 10 में से कितना अंक दो? क्या कह रहे हैं आप? जी हम आपके पास जरूर आएंगे। क्या कहना आपका?
Zero zero.
क्यों जीरो दे रहे हैं? सरकार की तरफ से तमाम योजनाएं चलाई जा रही हैं, नगर विकास विभाग जो नगरों का स्वच्छता देखता है, विकास को देखता है, क्या उनके द्वारा चलाई गई योजना यहाँ धरातल पे आती है, यानी कि जमीन पर नजर आती है?
योजनाएं सिर्फ कॉलोनी वाले के लिए है, जहाँ उनका घर है, बाकी गांव के लिए कुछ नहीं है।
अच्छा, अगर बात की जाए तो यहाँ के पार्षद से जो तमाम यहाँ लोग हैं क्यों नाखुश नजर आ रहे हैं, उनके बारे, उनके कार्यों के कुछ अच्छाइयाँ बताई जो उनके द्वारा जब वो चुन के आए हैं तो उनके द्वारा कुछ बदलाव किया गया है चिनहट द्वितीय में।
अगर उन्होंने कुछ किया होता, अगर उन्होंने कुछ किया होता तो हर हम लोग भी, अगर हमारे लिए कुछ किया होता तो हम खुद कहते कि भैया ने हमारे लिए ये काम किया है। लेकिन जब आपने कुछ किया ही नहीं तो हम क्या आपको नंबर दे दें, आप बताइए। यहाँ नाली, रोड, खड़ंजा दस में से शून्य से भी मैं कम दे सकता हूँ उनको।
आप 10 में से कितना नंबर देते हैं?
कोई जाति प्रमाण पत्र बनवाना हो तो साला लाइन लगो, एक एक हफ्ते लग जाते बनवाने में।
अच्छा,
बैठाते हैं कार्यकर्ता को अपने उस पर बैठाते हैं कार्यालय पे, कहेंगे साइन कर दो, कोई काम नहीं हो पाता।
अपने कार्यकर्ताओं से अपनी पार्षदी चलाते हैं।
हाँ, वो खुद नहीं करते।
ठीक है, हम कुछ और लोगों से बात करेंगे। भाई साहब शुक्ला जी, ए, हमें ये बताएं कि आप इस क्षेत्र में लंबे अरसे से रहते हैं, अगर बात की जाए तो इस बार का जो वोट आप देंगे 4 तारीख को, किन मुद्दों को देखते हुए देंगे?
विकास के मुद्दों पे देंगे कि आप आप खुद देख सकते हैं सामने क्या हालात है, नाली, रोड, कोई काम नहीं हुआ है। पार्षद जी हमारे क्षेत्र में दिखाई ही नहीं देते हैं, इनका कोई कार्य है ही नहीं कुछ क्षेत्र के लिए।
जी अगर बात की जाए तो इस बार का अगर देखा जाए तो तमाम नगर विकास विभाग की तरफ से बदलाव किया गया, सूखा कचरा, गीला कचरा के लिए अलग डस्टबिन बनाई गई, अलग अलग जगहों पर डस्टबिन लगाया गया।
जी। जी।
क्या इस वार्ड में डस्टबिन की सुविधा क्षेत्रों में गलियों मोहल्लों में देखने को मिलती है कि अगर कूड़े की गाड़ी न आए तो इंसान वहां अपना कूड़ा रख सके और एक समय पर उसे उठाया जा सके, क्या ऐसी व्यवस्था की गई है?
डाल सकते हैं, जी जी। यहाँ पर कोई व्यवस्था नहीं है, कोई व्यवस्था कहीं आप आपको चलो पूरा क्षेत्र घुमा सकता हूँ, कहीं ऐसा डस्टबिन या कुछ कोई व्यवस्था नहीं है।
इसको लेकर जब पार्षद जी यहाँ आते हैं तो आप लोग अपनी समस्याओं को उनके पास रखते हैं, उनके समक्ष रखते हैं?
बहुत बार रखे मगर कोई समस्या वो सुनते नहीं, यहाँ आए ही नहीं पहली बात तो।
इस बार का वोट अगर वोट देने जाओगे तो पार्टी को देख के दोगे कि प्रत्याशी को देख कर दोगे?
हम प्रत्याशी को देख देख के देंगे।
प्रत्याशी को देख के दोगे। तो साफ तौर से आपने देखा कि यहाँ के लोग काफ़ी आक्रोशित नजर आते हैं और इनका प्रमुख मुद्दा ये है कि क्षेत्र में सफाई नहीं है और स्वच्छ भारत अभियान जो चलाया जा रहा है, जिसके तहत गली मोहल्ले गांव को साफ करने की तमाम वादे किए जा रहे हैं, स्कीम बताई जा रही है, मगर पूरी तरह से अगर आम जनता की बात को हम सुनकर कहें तो ये योजना पूरी तरह विफल नजर आती है। मैं एक बार अपने सहयोगी से कहूँगा कि राजधानी लखनऊ का एक टॉप क्लास एरिया है। यहाँ पे आप स्वच्छ भारत अभियान की जो तस्वीर है वो आप अपने स्क्रीन पर देखकर समझ सकते हैं। ठीक सामने आप देख सकते हैं कि यहाँ पर नालियाँ पूरी टूटी हुई हैं, पानी का निकासी नहीं है। चूँकि ये क्षेत्र लखनऊ के एक प्रमुख क्षेत्र में से है। राजधानी लखनऊ के जब हम आते हैं तो ये पूर्वांचल का प्रवेश द्वार होते हुए ये पहला वार्ड है और यहाँ पूरी तरह से स्वच्छ भारत अभियान और यहाँ तत्कालीन पार्षद से लोग आक्रोशित नजर आते हैं। अब देखने वाली बात ये होगी कि जब 4 तारीख को मतदान होता है तो आखिर किसके जो सियासी ऊंट है वो किधर करवट लेता है। कैमरामैन विजय के साथ मैं विभांशु, प्राइम टीवी लखनऊ।